Welcome back students, our next topic is breathing and burning, comparison between breathing and burning. Breathing, सांस लेने का अमल and burning का मतलब है जलना, यानि जलने का अमल, जिसमें के आग लगती है, जलाई जाती है और उसको हम बोलते हैं burning, यानि इनको आपस में हमने compare करना है. Breathing and burning process can be compared and compared का मतलब है कि इसमें हमने similarities और इसमें जो differences हैं उनको आपस में compare करना है. इसमें जो similarities हैं वो ये हैं कि during the both processes energy is released from a fuel. दोनों में जो energy है वो release होती है. एक तो ये बात similar कि अगर वो breathing हो उसमें भी energy release होगी, अगर वो burning का process है उसमें भी energy जो है वो release होगी. बोथ processes use oxygen and release carbon dioxide. और similarity क्या है कि अगर हमें सांस लेना है तब भी हमें oxygen चाहिए और अगर हमने कोई चीज जलानी है तो burning के process के लिए भी हमें oxygen की जूरत है. और दोनों में carbon dioxide जो है वो release होगी. ये तो इनकी होगी दो similarities. और difference इन में क्या है कि main difference between the two processes is the rate at which they release energy. कि जो energy ये release करते हैं उन में difference होता है. क्या difference है दोनों में कि जो energy release करते हैं वो ये है कि जो हमारा breathing है. इन breathing जो oxygen जो है फूड के साथ मिलती है. काबन डाइकसाइड रिलीज होती है. उसके साथ जो energy रिलीज होती है वो बहुत कम मिक्तार में होती है. small amount होती है. और slow होती है. और उसके अलावा इसको हम control कर सकते हैं. it can be controlled. ये हमारे control में होती है. कि हम कैसी oxygen अंदर लेके जा रहे हैं. कितनी मिक्तार में लेके जा रहे हैं. ये हम इसको control कर सकते हैं. इसको उसके बाद है burning इन burning जो है इसको combustion भी बोलते हैं. इसमें जब oxygen मिलती है जो carbon dioxide release होती है. a lot of carbon dioxide and load of energy जो है वो release होती है. इस combustion के इस burning के प्रोसेस के दुरान में. और वो जो है release होती है. वो हमारी quantity कितनी होती है. किसके मिक्तार में कितनी जादे हैं. उसी से फिर जो है जलने से जो चीजों के. जो हम लकडी या कोईला या कोई भी material यूज़ करते हैं. तो उसमें जब उसको आग लगाई जाती है. तो carbon dioxide release होगी. और जो energy release होगी. वो ज़्यादा मिक्तार में होगी. अलोट अफ एनरजी होगी. जबकि breathing का अमल जो है. उसमें small amount में होगी. क्यों हमारे body के अंदर एक प्रोसेस हो रहा है. उसमें जो energy release होगी. वो कम होगी. और इसमें carbon dioxide की मिक्तार भी हमारी body के according होगी. ये तो होगया दोनों का comparison. यानि कि similarities क्या है और इनके differences जो है. difference तो इनमें ये है कि इनकी जो energy release होती है. जो similar बात है. वो उसमें change होता है. ये है हमारा breathing and burning का process. Okay student, next topic हमारा होगा. इन्शाला हताला. हमारी common diseases of respiratory system. इन्शाला next topic के साथ फिर मुलाकात होगी. और तब तक आप ये सारा lesson जोतना आपने पढ़ा है अपनी book में से भी देखिएगा. और इसको learn कर लीजेगा. Okay, इन्शाला अगले topic के साथ मुलाकात होती है. इन्शाला अफिस.